हिमंता बिस्वा सरमा ने आज पीसी किया और बड़ा आरोप लगाया है, झारखंड सरकार ने चंपाई सोरेन की जासूसी कराई है। स्पेशल ब्रांच के लोग रख रहे थे नजर, होटल में पुलिस अफसर फोटो ले रहे थे। दो लोगों को दिल्ली पुलिस ने पकड़ा है। वहीं दिल्ली में चंपाई सोरेन ने दर्ज कराया है मामला। चंपाई का फोन भी हो रहा होगा टैप, हिमंता बिस्वा सरमा ने यह भी आरोप लगाया है। वहीं हनी ट्रैप की भी कोशिश हो सकती है, हिमंता ने कहा है। मिलकर करेंगे मामले की शिकायत, जासूसी मामले की जांच की मांग कर रहे हैं। और ये बड़ा आरोप हिमंता बिस्वा सरमा की तरफ से आज उन्होंने लगाया है, जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उन्होंने इन तमाम आरोपों को लगाया है। उन्होंने कहा।
आक्रमण करना, क्या ये भारत का संविधान इजाजत देते हैं कि चंपाई सोरेन जी क्या कोई नक्सल है? क्या चंपाई सोरेन जी कोई एक्सट्रीमिस्ट है? आप तो बोल सकते हैं, आप कोई भी सिविलाइज कंट्री में ऐसा एस्पियोनाज हो ही नहीं सकता है। तो ये मामला एक आदिवासी नेता है और ये मामला आज आप चाणक्यपुरी पुलिस स्टेशन में आप लोग जाके कंफर्म कर सकते हैं। कल शाम को हमारा मतलब उनका साथ जो लोग थे वो लोगों ने उनको थाना में हैंड ओवर किया। और एक बहुत बड़ी बात है, जब ये दोनों व्यक्ति थे होटल में, जब स्पेशल ब्रांच का दोनों पुलिस ऑफिसर थे, वो समय एक महिला का भी उनका रूम में आगमन हुआ। जब ये दोनों पुलिस ऑफिसर रहा, दोनों पुलिस ऑफिसर को कुछ समय एक महिलाओं का साथ भी देखा गया। तो ये हो सकता है कोई ट्रैपिंग का भी कुछ शायद स्कीम कुछ बना हुआ था, हम बोल नहीं सकता हूं, बट ये लोगों ने बताया कि और वो लोगों ने भी एडमिट किया कि हाँ महिला आए थे। हमने बहुत ज्यादा तहकीकत करना हमारा काम नहीं है, इसलिए हमने तहकीकत नहीं किया। लेकिन महिला, आप किसी को आप ट्रैक कर रहा है, दो पुलिस ऑफिसर, किसी का आप लोग फॉलो कर रहा है, आप ऑफिशियल ड्यूटी में है, फिर महिला आपका रूम में आगमन सेम फ्लोर में जहां चंपाई सोरेन जी भी है, तो ये भी एक बहुत गंभीर मामला है। और ये दोनों पुलिस ऑफिसर ने ये भी बोला है कि हमको संवैधानिक पद में बैठे हुआ व्यक्ति भी हमको मिले और हमको स्पेशली ये टास्क दिया। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन चंपाई सोरेन जी को फॉलो करने के लिए टास्क मुझे संवैधानिक पद में बैठे हुआ व्यक्ति से ही हम लोगों को मिला था।
या क्या फॉलोअप ही था, फॉलो करना ही था कि चंपाई सोरेन जी का फोन वगैरह में भी ट्रैक में है, टैपिंग में है। सारा मामला एक जांच का विषय है। 30 तारीख मैं भी Jharkhand जाऊंगा, दोबारा ये मसला हम लोग राज्यपाल महोदय से मिल के हम लोग बताऊंगा। लेकिन फिलहाल मैं ये बात आपको बताना चाहता हूं कि कोई कांग्रेस पार्टी, जेएमएम पार्टी कोई संविधान का रक्षक नहीं है। राइट टू लाइफ आर्टिकल 21 संविधान का फंडामेंटल राइट्स है कि इंडिविजुअल का प्राइवेसी को आप हनन नहीं कर सकते हैं। लेकिन आज कांग्रेस और जेएमएम सीधा सीधा लोगों का प्राइवेसी को भी इन्वेड कर रहा है। और when he becomes a senior Adivasi leader, former chief minister, and आज जो हम बात कर रहा हूं अभी भी वो कैबिनेट का मंत्री है, अभी भी वो कैबिनेट मिनिस्टर है। कल मैं अगर रमेश पेगू, पीयूष हजारिका, केशव महंत का साथ दो दो ऑफिसर लगा देता हूं, कहां जाते हैं, क्या करता है, हमें इंफॉर्मेशन दे के रहो, तो you can imagine the situation and you can imagine the politics of Congress party and JMM party. They do not spare even their esteemed colleague. And वही लोग हमको बताता है कि हम लोग संविधान रक्षा करने वाला हूं। तो ये सारे जो बात मैंने बोला, ये तो one half of the story है जो हम लोग का बात से निकाला। दिल्ली पुलिस ने क्या तहकीकात किया है आगे जाके, ये तो दिल्ली पुलिस ही बता पाएगा। ये बहुत बड़ा मामला है कि एक सरकार अपना कैबिनेट मंत्री का ही ऊपर एस्पानस करके रखा है, सर्विलेंस में रखा है, एक अपना मंत्री को सर्विलेंस का अंदर रखा है, ये बहुत बड़ा मैटर है। It is a matter of surveillance and invading the right to privacy. सरकार तो उनका ही है, आईजी साहब, डीजीपी साहब तो उनका ही है, और ये लोग दोनों ने बयान दिया कि हमें पॉलिटिकल लीडर से भी ये टास्क मिला है। तो लेकिन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं because ये it is a matter of police investigation. इतना बड़ा सर्विलेंस आज तक कहीं नहीं हुआ है। This is one of the rarest cases in Indian politics कि एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर जो आपका ही कैबिनेट का कलीग है, उनको आप सर्विलेंस में लास्ट 5 महीना में रखा हुआ है। तब वो उनका साथ बीजेपी का कोई संबंध भी नहीं था।
और हमारे सहयोगी अमर हमारे साथ दिल्ली से लाइव जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। अमर, देखिए एक बड़ा आरोप लगाया गया हिमंता बिस्वा सरमा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर। उन्होंने झारखंड सरकार पर सीधा सीधा आरोप लगाया कि उन्होंने चंपाई सोरेन की जासूसी करवाई है, स्पेशल ब्रांच के लोग नजर रख रहे थे। इसे लेकर क्या कुछ जानकारी है?
बिल्कुल, आपने देखा अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके जो असम के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने ये आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि कल रात में जो है जो Jharkhand Police के या फिर Jharkhand सरकार के कह सकते हैं कि जो स्पेशल्स हैं सूचना के लोग, वो इनके ऊपर नज़र रख रहे थे और जो उस पर नज़र रखे जा रहे थे कल।
जी।
और इसी जहाँ पे वो ठहरे हुए थे चंपाई सोरेन Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री, उनकी जासूसी की जा रही थी और उन पर नज़र रखी जा रही थी। ये आरोप असम के मुख्यमंत्री ने उनके ऊपर लगाया। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो प्रकरण है उस प्रकरण के ऊपर एफआईआर दर्ज करवाई गई है और एफआईआर दर्ज करवाने के बाद इस बात की जानकारी हुई, क्योंकि कल शाम में ये कहा जा रहा है कि जहां पर चंपाई सोरेन मौजूद थे उस जगह पे ये तमाम लोग जिनको रोका गया था और जिनको डिटेन किया गया था, जिन लोगों को उन लोगों उनकी वीडियो बना रहे थे और फ़ोन पे बात कर रहे थे, तो उसके शक के आधार पे उनको वहाँ के जो सिक्योरिटी वाले थे उन्होंने दिल्ली के सिक्योरिटी वाले ने उनको रोका और उसके बाद ये पता चला कि ये Jharkhand से पुलिस के लोग हैं, Jharkhand इंटेलिजेंस के लोग हैं जो उनके इर्द गिर्द घूम रहे थे।
जी।
ये कहा जा रहा है कि उनके साथ ही ये सारे लोग आए थे और उसके बाद उनकी देख रेख कर रहे थे।
जी।
ये आरोप असम के मुख्यमंत्री ने उनके ऊपर लगाया है, क्योंकि ये कहा यह जा रहा है कि 23 तारीख को चंपाई सोरेन जो है वो शामिल हो जाएंगे भारतीय जनता पार्टी में और उसके बाद से ये प्रकरण स्टार्ट हुआ है। हिमंत बिस्वा सरमा का आरोप है कि Jharkhand सरकार चंपाई सोरेन के जासूसी करवा रहे थे, जो गैर कानूनी है। किसी का भी कहीं भी मूवमेंट करने का अधिकार है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैं बार बार कह रहा हूं आपको कि हेमंत बिस्वा सरमा जिन्होंने आरोप लगाया है हेमंत सोरेन के ऊपर, जो Jharkhand के मुख्यमंत्री हैं, Jharkhand सरकार हैं, उनके ऊपर ये आरोप है कि चंपाई सोरेन जो पूर्व मुख्यमंत्री Jharkhand रहे हैं उनकी जासूसी करवाई जा रही थी और इस वजह से चंपाई सोरेन ने उन लोगों जो जासूसी कर रहे थे उनके ऊपर एफआईआर दर्ज करवाया गया।
जी।
ये आरोप लगाया है असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने।
जब उन्होंने राज्यपाल से भी मिलकर मामले की शिकायत करने की बात कही है और इस मामले में जांच की मांग कर रहे हैं।
बिल्कुल आपने सही कहा कि अगर आप एफआईआर दर्ज हुआ है तो इसकी शिकायत जरूर होगी हायर अथॉरिटी से। और स्टेट में अगर आप बात करें कि मुख्यमंत्री के ऊपर जो राज्यपाल होते हैं जो केंद्र से संचालित होते हैं, तो मुझे लगता है कि इसकी शिकायत जो उन्होंने कहा कि हम इस जो जासूसी करवाई जा रही है इसकी शिकायत हम राज्यपाल से करेंगे। लेकिन लीगल कानून ये तमाम चीज़ें हैं जिसके ऊपर भी देखना होगा कि आखिर रूल्स क्या कहते हैं और रेगुलेशंस क्या है इसका, इसको देखते हुए क्या स्टेट गवर्नमेंट क्या उनकी रक्षा के लिए कर रहे थे, उनके इर्द गिर्द जो है Jharkhand इंटेलिजेंस के लोग घूम रहे थे, या फिर कुछ और भी मकसद हो सकता है। लेकिन अभी इस बात की कोई जानकारी सामने नहीं आई, ना ही हेमंत बिस्वा सरमा ने इस बात की जानकारी दी है कि वो क्या चाहते थे और क्यों ऐसा हुआ और किस कारण से ये लोग यहाँ पे पहुँचे। हाँ, ये ज़रूर खबरें आई कि जहाँ पर चंपाई सोरेन वहाँ पे थे, वहाँ पर कुछ लोग जो है उनकी वीडियो बना रहे थे, उनकी जासूसी कर रहे थे और इसी आधार पे उन्होंने शिकायत के आधार पे जो है यहाँ की पुलिस, उनकी जो सिक्योरिटी में खड़े थे पुलिस, क्योंकि Z+ security मिला हुआ है उनको, उन्होंने उसको डिटेन किया, रोका। और उसके बाद ये कहा जा रहा है कि हेमंत बिस्वा सरमा ने जैसे उन्होंने जानकारी दी है कि उनके ऊपर FIR भी दर्ज करवाया। हाँ, उन्होंने ये भी कहा कि राज्यपाल, जो Jharkhand के राज्यपाल हैं, उनके सामने इस बात को रखा जाएगा और शिकायत किया जाएगा।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अमर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों के लिए। तो बड़ा आरोप असम के CM और Jharkhand के चुनाव से प्रभारी हिमंता बिस्वा सरमा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर उन्होंने लगाया है Jharkhand सरकार पर, जहां उन्होंने कहा कि चंपाई सोरेन की जासूसी करा रही थी Jharkhand सरकार, स्पेशल ब्रांच के लोग नजर रख रहे थे।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।